जम्मू कश्मीर में पेट्रोल डीजल की शॉर्टेज को लेकर कहीं ना कहीं पेट्रोल पंप्स की अगर हम बात करते हैं तो वहां पर रिटेल कस्टमर्स जो हैं वो परेशान नजर आए हैं और इसी के साथ साथ जो पेट्रोल पंप ओनर्स हैं वो भी कहीं ना कहीं अपनी परेशानी जो है वो बयां करते हुए नजर आए हैं कि किस तरह से उन्हें जो है परेशानी का सामना जो है वो करना पड़ रहा है, क्योंकि पेट्रोल की अगर हम बात करते हैं या फिर अगर हम डीजल की बात करते हैं तो उसकी कहीं ना कहीं शॉर्टेज जो है ये चल रही है और काफी ज्यादा पैनिक जो है वो भी देखने को मिल रहा था। लेकिन अब जहां बात करें state level coordinated oil industry Jammu and Kashmir की तरफ से जो अब स्टेटमेंट सामने आई है उसमें उन्होंने ये क्लियर कर दिया है कि किसी भी तरह से कोई भी शॉर्टेज जो है PetroleumProducts की जो है जम्मू कश्मीर में नहीं चल रही है। और इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि तमाम जो पेट्रोल पंप्स हैं उनमें उसी जो है क्वांटिटी में पेट्रोल और डीजल जो है वो दिया गया है जितनी की उनकी नीड है और जितनी की उनकी डिमांड रहती है। और इसी के साथ आपको ये भी बता दें कि जहां State Level Coordinator Anjani Kumar की अगर हम बात करते हैं जो कि Oil Industry Jammu and Kashmir के State Level Coordinator हैं, उन्होंने भी जो है इस रिगार्ड में एक स्टेटमेंट दी है जिसमें उन्होंने ये कहा कि वो ये कंफर्मेशन देते हैं, वो लोगों को ये जो है कंफर्म कर रहे हैं कि कोई भी शॉर्टेज जो है PetroleumProducts या अगर हम डीजल की बात करते हैं तो वो इस वक्त नहीं चल रही है। अगर हम मोटर स्पिरिट जो है हाई स्पीड डीजल और इन सब प्रोडक्ट्स की अगर हम बात करते हैं तो जम्मू कश्मीर में इनकी कोई भी शॉर्टेज जो है वो इस वक्त नहीं चल रही है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि जो तीनों पब्लिक सेक्टर ऑयल कंपनीज हैं जम्मू कश्मीर में, जिसमें Indian Oil Corporation Limited, Bharat Petroleum Corporation Limited और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, ये तीनों कंपनीज जो हैं इनके पास सफिशिएंट क्वांटिटी में इस वक्त जो है पेट्रोल और डीजल जो है इनके पास पड़ा हुआ है, एक सफिशिएंट स्टॉक जो है वो इनके पास पड़ा हुआ है। और किसी भी तरह से जो भी रिस्पेक्टिव डिपोज हैं वहां से इन्हें पूरी तरह से जो इनकी नीड्स हैं उन्हें केटर किया जा रहा है। और अभी तक जो इनकी करंट रूटीन डिमांड रही है जम्मू कश्मीर यूटी की अगर हम बात करते हैं तो इनकी डिमांड्स को जो है पूरी तरह से केटर किया जा रहा है, इनकी डिमांड्स को जो है पूरी तरह से फुलफिल किया जा रहा है। और इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि 13 तारीख की बात करें, 13, 14, 15 और 16 तारीख की अगर हम बात करते हैं तो इन्हें जो भी ये तमाम पेट्रोल पंप्स हैं, खासतौर पर उन्होंने ये कहा है कि जीवान डिपो जो है श्रीनगर का, उसे जितनी डिमांड थी उसी डिमांड में जो है इन तारीख को इन्हें जो पेट्रोल के जो प्रोडक्ट्स हैं वो इन्हें जो है दिया गया है, यानी कि पेट्रोल और डीजल जो है वो इन्हें दिया गया है। और किसी भी तरह से कोई भी ऐसा पेट्रोल पंप नहीं है जहां पर इस वक्त जो है इनसफिशिएंट क्वांटिटी में वहां पर पेट्रोल और डीजल जो है पहुंचा हो। उन्होंने ये भी कहा है कि पूरी तरह से इनकी डिमांड्स को जो है पूरा किया जा रहा है और पब्लिक को उन्होंने ये कहीं ना कहीं एक रिक्वेस्ट की है कि आप पैनिक ना हो, आप किसी भी तरह से जो है इस तरह से कोई भी परेशानी जैसी सिचुएशन में जो है आप ना डलें, क्योंकि कोई ऐसी बात नहीं है कि आपको आपकी ट्रांसपोर्टेशन जो है होल्ड करने में परेशानी होगी, आपको पेट्रोल और डीजल की कमी जो है वो फेस करनी पड़ सकती है। उन्होंने कहा है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है और ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि कोई ऐसी क्राउडिंग हो जाएगी या आपको स्टॉक की कमी जो है वो देखने को मिलेगी। लेकिन इसके बाद ये भी हम नकार नहीं सकते हैं कि जिस तरह से पेट्रोल पंप ओनर्स जो हैं वो कहीं ना कहीं ये कहते हुए नजर आए थे कि शॉर्टेज जो है वो जरूर चल रही है, आम जनता को भी काफी ज्यादा परेशानी जो है वो देखने को मिली है। जब रिटेल कस्टमर्स जो हैं ये पेट्रोल पंप्स पर पहुंचे हैं अपनी गाड़ियों में पेट्रोल भरवाने के लिए, तो उस वक्त उन्हें जो है वहां से ये कहकर जो है भेज दिया गया कि उनके पेट्रोल पंप पर इस वक्त पेट्रोल और डीजल की जो है शॉर्टेज चल रही है और उनके पास अवेलेबिलिटी नहीं है। लेकिन अब जिस तरह से अब जो स्टेट ऑयल कोऑर्डिनेटर की तरफ से जो ये यहाँ पर एक स्टेटमेंट जो है वो दी गई है, अब इनकी स्टेटमेंट में कितनी सच्चाई है ये आने वाले कुछ दिनों में पता लग सकता है, जब जो है लोगों को परेशानी और ज्यादा आती है या नहीं आती है। जैसे ही ये चीज क्लियर होगी उसके बाद ही ये क्लैरिफाई जो है किया जा सकता है कि क्या सचमुच पेट्रोल पंप्स पर इस वक्त पेट्रोल और डीजल की जो शॉर्टेज चल रही है ये नहीं चल रही है।